वीदा पिपिल और हम भारत के लोग इसमें लगातार लगातार जो आइंकर हैं जो संचालक हैं जो होस्ट हैं वो बदलेंगे जो इंडिजल होस्ट या एंकर हैं वो भी आएंगे जो गुरुप में या जो सम्हू में या एक या दो एंकर एक साथ आएंगे वो भी आएंगे और भी आगे कोई ना कोई बात इसमें बन सकती है तो एक host को, एक anchor को, एक संचालर को जो meeting का संचालन करे, meeting को चलाए उसको कैसा होना चाहिए और वो किस तरह से meeting का संचालन करे ये कुछ basics rules हैं जो पूरी दुनिया में चलते हैं इसको हर एक वीदा people का जो member है उसको समझना चाहिए और जब वो host करे meeting को, या meeting को anchoring करे या संचालन करे, तो इस वीडियो को जरूर देखना चाहिए इससे उसको फायदा हुआ सबसे पहले ये समझें कि हम meeting क्यों करते हैं हम क्यों इखटे होते हैं, क्यों सभा करते हैं जब कोई समझ, कोई गण, कुछ लोग meeting करते हैं, इखटे होते हैं कहीं भी किसी भी तरे, ये तो virtual है, physical भी हो सकते हैं तो उनके दो कारण होते हैं या तो वो अपने welfare के लिए इखटे होते हैं, अपने फायदे के लिए इखटे होते हैं और या वो किसी के विनास के लिए, किसी को खतम करने के लिए, किसी को कष्ट पहुचाने के लिए इखटे होते हैं इन दो के अलावा इखटे होने का कोई तीसरा कारण कभी नहीं होता, गण का लोगों का अधिकतर केसों में जो लोग इखटे होते हैं वो अपने फायदे के लिए इखटे होते है जैसे कोई समस्या है उसके समाधान के लिए इखटे होंगे तो फायदे के लिए इखटे होंगे व्यापार के लिए meeting होगी, business की meeting होगी, तो business के फायदे के लिए इखटे होगे कहीं खुशी बाटने के लिए कोई party है, कोई शादी है, कोई marriage है, कोई function है, तो इखटे होगे कहीं कोई dead body है, कोई मर गया है, कोई बीमार है, तो दुख बाटने के लिए इखटे होगे दुख बाटना भी फायदे में आता है कहीं ग्यान बाटने के लिए इखटे होंगे जैसे किलास होता है, कोई टीजिंग होती है कोई आजूकेसन का सेंटर होता है तो वहाँ जो लोग इखटे होते हैं, बच्चे इखटे होते हैं तो वो ग्यान बाटने के लिए खटे होते हैं, वो फायदे के लिए हैं। किसी को अगर नुकसान पहुंचाना यानि कि कहीं अगर युद्ध करने जाना है, डिस्ट्रक्शन करने जाना है, वार करने जाना है, लडाई करने जानी है, तो उसमें एक पक्ष का फायदा है, एक का नुकसान है, यानि नुकसान करने के लिए भी खटा होते हैं, और फायद तरह से define होती हैं या तो उससे फायदा होगा सभासे मीटिंग से या उससे नुकसान होगा यहाँ जो मीटिंग चल रही है वीदा पीपिल में हम अपने welfare के लिए अपने फायदे के लिए यहाँ इखटे हो रहे हैं जो हम बार-बार anchoring बदलने हैं, sanchalun बदलने हैं और आगे बदलते रहेंगे। ये group sănchaling भी होगा, यानि के एक या दो या दो से ज़्यादा लोग भी होगे और ekal भी होगा, यानि के single anchoring भी होगी। ये इसलिए बदलने हैं ताकि मीटिंग्स बहुत सारी होनी हैं, लोग बहुत सारे होने हैं तो आप अपने मीटिंग के संचालन के स्किल को, यानि उसकी जो कारेपरणाली है, उसकी जो तरीका है उसको double up कर लें उसको समझ लें जो problem यहां आपको meeting संचलन में आती है वो वहां face ना करनी पड़ें आप as an expert यानि बहुत ज़्यादा मजे हुए एक संचलन की तरह है वहां जाके meeting करें और जो छोटी मोटी समझ से आए उनको solve कर लें इसलिए आप यहां लगाता लगातार क्योंकि यहां सारे पके हुए लोग हैं आप अगर anchoring में थोड़ा बहुत संचलन में थोड़ा बहुत अगर misguided भी होते हैं या इधर उदर भी जाते हैं तो यहां के लोग बरदास्त कर लेंगे मगर जो नए लोग हैं वो बरदास्त नहीं कर पाएंगे वो भाग जाएंगे इसलिए आपको यहां practice करनी चाहिए इसी practice के तहट में लगाता लगातार anchoring बदलेगी तो एक anchor को, एक host को, एक संचालक को एक meeting के चलाने वाले को कैसा होना चाहिए, उसका कैसा वैवार होना चाहिए ये basic international rule है पूरी दुनिया में जो बताये जाते हैं, जो संजाये जाते हैं जो संचालक है, उसके अंदर अपना कोई ego नहीं होना चाहिए कोई एहम नहीं होना चाहिए, कोई घमड नहीं होना चाहिए कोई उसके अंदर ऐसी बात नहीं होनी चाहिए जिससे संचलन में ये पता चले कि वो अपने आपको बहुत इगोईस्ट या एहम समझ रहा है क्योंकि वो 50, 60, 100, 200 लोगों को अब नियंत्रित कर रहा है, संचलन कर रहा है उसका अपना कोई उद्देश से नहीं होना चाहिए यानि कि जब वो मीटिंग को संचलन कर रहा है तो उसका इंडिजिवल अपना कोई उद्देश से उसके मन में नहीं होना चाहिए अगर हो तो उसको एक तरफ रख रख रहना चाहिए उसका जो उद्देश से वही होना चाहिए जो समू का उद्देश से यानि कि जो उद्देश से समू ने मिलके decide किया है उसी उद्देश को रहते हो उसे महां बात करनी है और लोगों को उसी बात पर लेके आना है ताकि वो उद्देश से पर रहें किसी से अगर उसका बैर भाव है पर्सनली और वो मीटिंग में सामने बैठा है तो वहाँ उसको भूल जाना चाहिए यानि उसको निर्भाव हो जाना चाहिए कोई बैर भाव किसी से मन में नहीं होना चाहिए चाहे वो उसका कोई जानकार है, चाहे उसका रिटेव है, चाहे उसका कोई दुश्मन है वो सभी को समानता से देखना चाहिए और जिस समय वो मिटिंग का संचलन करे उसके लिए ये बात महकपुण होनी चाहिए कि सामने वाला व्यक्ति इस पूरे समय वो मिटिंग के लिए क्या दे सकता है, कितना इंपोर्टन है बजाए इसके, कि अगर सामने वाला व्यक्ति उससे कोई बैरभाव रखता है या कोई बात हुई है, तो मैं उसको चांस ना दूँ, ऐसा नहीं सोचना चाहिए एक संचलन को, एक होस्ट को बार-बार वो संचलन कर समय मीटिंग में ऐसा नहीं चताएगा बात करते हुए कि वो जो लोग बोलके जा रहे हैं या जिनको वो कॉल कर रहा है बलाने के लिए जो बोल रहे हैं, उनसे ज़्यादा विदवान है, ऐसा नहीं वो कहेगा क्योंकि संचलक है, उसको पूरी जो टीम है, जो पूरा ग्रूप है, उससे उसको उद्देश से निकालना है इसलिए अगर विदवता उसे अपनी शो करनी है, दिखानी है, तो वो जब खुद स्पीकर हो, तब इस बात को रख सकता है ये बात बहुत इंपोर्टन्ट है, क्योंकि अधिकतर मीटिंग में कैई वार जाने और अंजाने में जो संचलक होता है, वो सामने वाले से उसको ओवरकम करने की, उसके उपर सवार होने की अंजाने में या जानकर कोसिस करता है, जिससे मीटिंग का उद्देश से ना उसकी आँखों में गुसा है, ना उसके बातों में प्यार जलके, ना करूना हो, सिर्फ एक प्रोफेशनल वे में एक सपार्ट उसके पास में बातचीत हो, जो उद्देश्यों को निकालने के लिए, प्राप्त करने के लिए होनी चाहिए, उसके मन में समानता होनी चाह है किसी ने ज्यादा सहयोग किया किसी ने कम दिया है उससे कोई लेना दिना नहीं है वो सब को समान दर्ष्टी से देखेगा यह एंकरिंग के इंटरनेशनल यानि के अंतराश्टिय मानक दन हैं जो सारे मीटिंग्स में होते हैं अगर कहीं कोई एंकर से को गलती हो ही है तो उसको बिना देर किये उसको accept करना चाहिए सुईकार करना चाहिए उसके लिए sorry बोलना चाहिए माफी माँगनी चाहिए क्योंकि सारा गुरुप और सारा समूं उसके उपर depend होता है उसकी बात के उपर वो चलता है एंकरिंग करने से पहले तैयारी करके आना चाहिए मेहनत करके आना चाहिए तैयारी और मेहनत कैसे होगा सफल एंकर जो होता है वो इस बात में एंकरिंग होता है कि जिनकी आज वो एंकरिंग करतेगा जिनको वो संचलन करेगा जिनका वो आज होस्ट है जो वो मीटिंग चलाएगा उस मीटिंग में जो लोग आ रहे हैं उनके सभाब कैसे हैं उनके काम कैसे हैं उनके बारे में जानकारी वो इखटी करे कौन आदमी कैसा कैसा है क्या सुभाव है कितनी जानकारी उसके पास है कितना वो उद्देसे के लिए उस मीटिंग के लिए fruitful है उसके हिसाब से वो हिरार की बनाए मन में एक सीरे बनाए नमर बनाए किसको पहले बलाना है, किसको बाद में बलाना है, किसको कब call करना है, कैसे उसको देखना है, कितना उससे निकालना है और अगर कोई व्यक्ति उद्देश से के opposite जाता है, तो कैसे उसको neutral करना है, कैसे उसको request करके शांत करना है बहुत polite तरीके से क्योंकि उद्देश से defeat नहीं होना चाहिए और जागता और vigilance होना चाहिए कि उसके जो संचालन जिनका वो कर रहा है जो लोग सामने हैं उसके वो bore नहीं होने चाहिए वो इधर-दर नहीं देख देखने चाहिए meeting boring नहीं होनी चाहिए meeting बुलकुल intact रहने चाहिए फालतु की बात meeting में नहीं होनी चाहिए meeting ज्यादा लंबी नहीं खिषनी चाहिए meeting short भी इतनी नहीं होनी चाहिए कि लोग आएं और आके कहें कि हम क्यों यहां आएं यह सारी जारुकता vigilance और उसका common sense लगातार उसको देखते रहना चाहिए और उसको तोलते और नापते रहना चाहिए जो host है जो संचलक है उसको सबसे पहले meeting से पहले उद्देश से इस पर चोना चाहिए और अगर उद्देश से का पता नहीं है तो बाकी member से पूछना चाहिए कि इस object क्या है इसका उड्देश से क्या है इसका हमें निकालना क्या है मीटिंग से और अपने उड्देश से की पORAपटी के लिए उसे लगातार ध्यान देना चाहिए कि वो कितना object, कितना उड्देश से कितना objective उसने निकालके ला चुका है नुपसान जादा नहीं होना चाहिए ये नुकसान का मतलब है कि कोई न कोई व्यक्ति ऐसा हो सकता है कि जो मीटिंग को खराब करने वाला हो, नाराज हो, ना समझ हो, या अपने अपने एगोर एहम में मीटिंग को खराब करें, बहुत तरह के लोग आते हैं, तो कई वार मीटिंग डैमेज हो जाती है, नुकसान ह तो समझदारी होश्ट की संचलक की इस बात में है कि वो कम से कम नुकसान होने दे और ज्यादा से ज्यादा उद्देश से और फायदा ले क्या है और समय को बचाने वाला हो यानि के सेविंग हो टाइम की ऐसा ना हो के मीटिंग इतनी लंबी हो जाए कि सब लोग चले जाएं और मीटिंग अपने उद्देश से को नाप्राप्त हो इसलिए एक limited समय में तो जो वक्ता काम का है उसको बोलने देना है उतना ही बोलने देना है जो काम कर रही है उससे छमा भी मांग सकते हैं उसको बात में समय दे सकते हैं जब समय खा दी हो तब दे सकते हैं मगर उस दिन का उद्देश से निकल के आना चाहिए इसमें होस्ट की सफलता का percentage पता चलता है कि कैसे है, एक host, एक संचालक, एक प्रवंदक, एक meeting को चलाने वाला, एक organiser, एक meeting का जो manager होता है, उसकी सफलता इस बात पर है कि जो उद्देश से उसको दिया गया है meeting को चलाने के लिए, उसमें वो कितने percent सफल होता है, और बाद में कितना वो कम से कम damage करता है, और कितना फायदा करता है, इससे depend करता है कि उसका संचालन कैसा रहा, संचालन करते समय हम ऐसा energy होना चाहिए, energy से भरा हुआ होना चाहिए, और फिल्कुल fresh तरीकी से होना चाहिए, कहीं लगे संचालन को कि वो ठक गया है, या नहीं कर पा रहा है, या बोज हो गया है, या समझ नहीं आ रहा है, तो अपने जो co-hosting है, या को संचालन है, या जो उसका साथ वाला है, सैस संचालन है, या वो किसी से भी मदद मांग सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मीटिंग चलते रहना इंपोर्टेंट है, मीटिंग बीच में डिश्टक नहीं होनी चाहिए, इसलिए उसको बिना देर गवाए, किसी भी साथी से तुरनत मदद मांग लेने चाहिए, और हो तो एक दो नाम ऐसे रखने चाहिए, कि अगर एमरजसी पढ़े तो वो मीटिंग को समालने है, क्योंकि मीटिंग जारी रहने चाहिए, मीटिंग किसी भी हरात में रुपनी नहीं चाहिए, तो जब भी आप हौश्टिंग करें, जब भी आप मेजवान बनें, जब भी आप और सीरिस्ली देखें कि मीटिंग कैसे होती है और भी लोगों की मीटिंग को अबजर्ब करें उसको समझें उसको पूछें क्योंकि आपको बहुत सारी मीटिंग अभी संचलत करनी है आप यहां प्रेक्टिस करेंगे यहां सीखेंगे तो जब खुद मीटिंग लगाएंगे तो आपको पता चलेगा और आप ऐसे ही लोगों को और संचलंग के लिए तियार करें, होस्टिंग के लिए तियार करें, क्योंकि कम से कम 10,000 हमारे पास संचलंग होंगे, 10,000 मिटिंग लेने वाले होंगे तब आप कहीं ये मानना कि आपके घर में कहीं कुछ प्राप्त होने वाला है आपके बच्चे को कहीं कुछ प्राप्त होने वाला है 10, 5, 20, 30, 50 मिटिंग से कुछ नहीं होने वाला बहुत ज़्यादा लोग है, बहुत बड़ा देश है, धन्यादा